तो स्वागत है आप सभी का अपडेट टॉक्स के एक और नहे फ्रेश एपिसोड में आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगें सैमसंग के उन डिवाइसे के बारे में जिन डिवाइसे में न्यू साफ्ट्वेर अपडेट सैमसंग ने रिलीज किया है तो वीडियो को तक देखिएगा और लाइक कर देजिएगा इस वीडियो को साथ ही चैनल पर यदि आप पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देजिएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यू शराब देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल तो चलिए आज का यह वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहला अपडेट है एस ट्वेंटी टू सिरीज के लिए 452 MB का अपडेट है जुलाइका सेक्योर्टी पैच है और इस अपडेट में सैमसंग ने डिवाइस की सिक्योर्टी को इंप्रूफ किया गया है बग्स को फिक्स किया गया है कुछ फिचर्स को एड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इंप्रूफ किया गया है तो बिसिकली इस अपडेट के अंदर जो भी बग्स और प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रहे हैं उन बग्स और प्रॉब्लम्स को फिक्स किया गया साथ में camera quality को यहाँ पर improve किया गया है यह जो update है H22 series H22, H22 Plus और H22 Ultra के लिए release किया गया है तो update किजिए अगला update है H21 series के लिए बात करें update file की तो 300.04 MB का update है जुलाई का security patch है और इस update में Samsung ने device की security को improve किया है साथ में device की stability को improve किया है bugs को fix किया गया है, कुछ features को add किया गया device की performance को भी improve किया गया है दोस्तों तो यहाँ पर कुछ bugs हमें देखने को मिल रहे थे 1UI 6.1 update के बाद तो उन bugs को यहाँ पर fix किया गया है बाकी यहाँ पर battery backup को भी improve किया गया है तो अगर आप H21 series में से H21, H21 Plus या फिर H21 Ultra device से उच करते हैं तो update किजिए अपने device को पढ़ते हैं next update कियो तो अगला update है aim 35 के लिए तो यह नया device launch हुआ है बात करें update file की तो 284 MB का update है July का latest security patch मिल जाता है और इस update में Samsung ने device की security को improve किया है device को latest security patch से update किया गया है और यहाँ पर bugs को fix किया गया है कुछ features को एंट किया गया और device की performance को भी improve किया गया है तो अभी यह device recently launch हुआ है और इसमें हमें कुछ extra features भी मिल जाता है जैसे Bixby का support aim 35 में देखने को मिल जाता है जो कि aim 34 में नहीं था तो update कीज अपने device को first update है अगला update है A21AP Exynos variant के लिए बात करें update फाइल की तो 271MB का update है जुलाई का security पैचा और इस update में Samsung एडिवाइस की security को improve किया है साथ में device की stability को improve किया गया bugs को fix किया गया तो features को end किया गया है और device की performance को भी improve किया गया है तो अगर आप A21APE 5G Exynos variant यूज करते है तो update कीजे अपने device को हालाकि जो users A21APE Snapdragon variant यूज करते है तो उन users के लिए already update आ चुका है तो update कीजे अपने device को अगला update है Samsung M54 के लिए बात करें update फाइल की तो 275MB का update है जुलाई का security पैचा है और यहाँ पर यह जो update है भी out of India release किया गया है इंडिया में next week तक यह जो update है वो देखने को मिलने वाला है दोस्तों इस update में आपको latest security patch मिल जाता है और कुछ bugs को fix किया गया है और security को improve किया गया है दोस्तों तो wait कीजे जैसे ही update आएगा आपको मेरे चैनल पर information मिल जाएगी अगला update है Samsung A34 के लिए बात करें update फाइल की 288 MB का update है जुलाई का security patch है और काफी दिनों के बाद finally A34 के लिए update release किया जा रहा है हाला कि यह जो update है भी out of India release किया गया है इंडिया में बहुत ही जल्द आने वाला है और जो भी bugs और problems हमें देखने को मिल रहे है वनीवाइ 6.1 अपडेट में उन bugs और problems को fix किया जाएगा और साथ में latest security patch भी आने वाला है तो wait कीजिए बहुत ही जल्द यह update है आपके device में मिल जाएगा दोस्तों तो यही था आज के इस वीडियो में अमीद है आपको वीडियो पसंद आएगे अगर आपको वीडियो पसंद आएगे वीडियो को कर दिजेगा like चैनल पर या पहली बनाएं तो चैनल को कर दिजेगा subscribe मैं मलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम